मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, मौसम बतल रहा है, इस बार गर्मी भी बहुत रही, लिगन अच्छा हुआ कि वर्षा रुतू समय पर अपने नक्से कदम पर आगे बढ़ रहा है, देश के कई भागों में जमा जम बारिश से मौसम सुहाना हो गया है, बारिश के बाद ठंडी हवाओं में पिछले दिनों की गर्मी से राहत कानुभव हो रहा है, और हम सबने देखा हैं कि जीवन में कितनी आपा धापी हो, कितना ही तनाव हो, व्यक्तिकर जीवन हो, सारवजनी जीवन हो, बारिश का आगमन ही हमारी मनस्तिती को बदल देता है, आज बगवान जगनाज्य की रत्यात्रा देश के कई भागों में बहुती स्रद्धा और उल्लास गुर्वक देशवासी मनाते हैं, अब तो विश्व कई भी कुछ भागों में बगवान जगनाज्य की रत्यात्रा का उत्सव संपन होता है, और बगवान जगनाज्य के बामेडकर का ध्यान किया होगा उन्होंने देखा होगा कि भगवान जगर्नाथ जी का मंदीर और उसकी परंपराओं की वो बड़ी तारीप करते थे क्योंकि उसमें सामाजिक ज्ञाय सामाजिक समरस्ता अंतर नहीं थे वगवान जगरनाथ गरीबों का देवता है और बहुत कम लोगों को पता होगा अंग्रेजी भाषा में एक शब्द है जगरनोट और उसका मतलब होता है ऐसा भव्यरत जिसे कोई रोप नहीं सकता और इस जगरनोट का डिक्शनेरी मिनिंग में भी यह पाया जाता है कि यह जगरनाथ के रत के साथ मैंसे ही यह शब्द का उद्भव हुआ है और इसलिए हम समझ सकते हैं कि दुनिया ने भी जगरनाथ इस आत्रा को अपने अपने तरीके से किस प्रकार से माहत्में स्विकार किया है बगवान जगरनाथ आत्रा के अफसर पर जा किमें सभी देश्वास्यों को कि स्वुकामनाय देता हूं और बगवान जगरनाथ जुके स्सरी चर्णों में प्रणांव भी करता हूं भारत की विवितता यह पिशेष्था भी है भारत की विविदता ये भारत की शक्ति भी है रमजान का पवित्र महिना सब दूर इबादत में पवित्र भाव के साथ मनाया अब इद का त्योहार है इद उल्फितर के इस अवसर पर मेरी तरफ से सब को इद की बहुत-बहुत सुबकामना है रमजान महिना पुन्यदान का महिना है खुशियों को भाटने का महिना है और जितनी खुशियां भाटते हैं उतनी खुशियां बढ़ती हैं आए हम सब मिल करके इन पवित्र उत्समों से परिणा ले करके खुशियों के खजान को बाढ़ते चले, देश को आगे बढ़ाते चले रमजान के इस पवित्र महिने में उत्तरप देश के बिजनोर के मुबारक पूर गाउं की एक बड़ी प्रेरक घटना मेरे सामने आई करीब शाड़े तीन हजार हमारे मुसलमान भाई बहनों के परिवार वहां उस छोटे से गाऊं में बसते हैं एक परकार से ज्यादा अबादी हमारे मुस्लिम परिवार के भाईयो बेहनों की हैं इस रमजान के अंदर गाओंवालों ने मिल करके सौचालय बनाने का पर व्यक्तिक धड़ी के अंदर सरकार के तरफ के स्हायता मिलती है और उस सहायता की रासी करीब सत्रा लाख रुपिय उनको दी गई, आपको जानकर के सुखत अस्चरिय भी होगा, आनंद होगा, रमजान के इस पवित्र महिने में सभी मुसल्मान भाईयों बहनों ने सरकार को इस सत्रा लाख रुपिय वापिस लोटा दिये, और ये कहा कि हम हमारा सोचालय हमारे परिश्रम से हमारे पैसों से बनाएंगे, ये सत्रा लाख रुपिय आप गाउं की अन्य सुविधाओं के लिए खर्च कीजिए, मैं मुबारकपूर के सभी ग्राम जनों को, रमजान के इस पवित्र अवसर को समाज की भलाई के अवसर में पलटने के लिए भराई देता हूं, उनकी एक एक चीज भी बड़ी ही प्रेरक है, और सबसे बड़ी बात है, उन्हाने मुबारकपूर को खुले में सोच से मुक्त कर दिया, हम जानते हैं कि हमारे देश में तीन प्रदेश ऐसे हैं, सिक्किम, हिमाचल और केरल, वो पहले ही खुले मे सोच से मुक्त गोशित हो चुके हैं, इस सब्तहां उत्राखंड और हर्याना भी ओडियफ गोशित हुए, मैं इन पांच राज्यों के पशासन को, शासन को और जनता जनादन को विशे इस रुप से आभार प्रकट करता हूं, इस कारे को परिपूरुन करने के लिए, हम बल विएक्ति के जीवन में, समाज के जीवन में कुछ भी अच्छा करना है, तो बड़ी कड़ी महनत करनी पड़ती हैं, अगर हमारे हैंड राइटिंग खराब है, अगर उसको ठीक करना है, तो लंबे अर्षे तक भहुत जागुरुक रह करके प्रयास करना पड़ता है, तब इसी बुरी आधते हमारे स्वभाव का हिस्सा बन गई हैं, कि इसे मुक्ति पाने के लिए अभीरत रुप से हमें प्रयास करना ही पड़ेगा, हर किसी का ध्यान आकरसित करना ही पड़ेगा, अच्छी प्रेरक घटनाओं का बार बार समरन भी करना पड़ेगा, और मुझे खुशी है कि आज स्वच्चता ये सरकारी कारकम नहीं रहा है, ये जन समाज का, जन सामान्य क एक आंदोलन बनता चला जा रहा है, और शासन में बैठे हुए लोग भी जब जन भागीदारी से इस काम को आगे बढ़ाते हैं, तो कितनी ताकत बढ़ जाती है, पिछले दिनों एक बहुत ही उत्तम घटना मेरे ध्यान में आई, जो मैं आपके सामने जुरू कहना चाहू लेकी, वहां के प्रशासन ने जन भागीदारी से एक बड़ा काम हात में लिया, दस मार्च सुबह छे बज़े से लेकर के, चौदा मार्च सुबह दस बज़े तक, सौ गंटे का नोन स्टॉप अभियान, और लक्ष क्या था, एक सो गंटे में इकतर ग्राम पंचायतों में दस हजार घरेलू सौचाले बनाना, और मेरे प्यारे देशवासियों, आप जान करके खुश हो जाएंगे, कि जनता जनारदन ने और शासन ने मिल करके, सौ गंटे में दस हजार सौचाले बनाने का काम सफलता पुर्वक पुर्ण कर दिया, इकतर गाउं उडियेफ हो गए, मैं शासन में बैटे हुए लोगों को, सरकारी अधिकारियों को, और विजयनगरम जिले के उन गाउं के नागरिकों को, बहुत-बहुत बधाई देता हूँ, कि हापने परिश्रम की पराकास्ठा करते हुए, बड़ा प्रेरक उधारन प्र नरेद्र मोधियेप पराते रहते हैं, माय गववीन पराते हैं, चीछियों से आते हैं, आकाशवाणी पर आते हैं, स्रिमान प्रकास्ठिपाठी ने इमर्जंसी को याद करते हुए लिखा है, कि 25 जून को लोगतंत्र के इतिहास में एक काला कालखंड के रूप में उन्हो ने प्रस्थूत किया है, प्रकास्ठिपाठी जी की, लोगतंत्र के प्रतिय जागरुकता सरहानिय है, और लोगतंत्र एक ववस्ता ही है, ऐसा नहीं है, वो एक समस्कार भी है, इतर्नल विजलन्स इस अप्राइस अव लिबर्टि, लोगतंत्र के प्रतिय नित्यर जागरुकता जरूरी होती है, और इसलिए लोगतंत्र को आगहत करने वाली बातों को भी समरन करना होता है, और लोगतंतर की अच्छी बातों की दिशा में आगे बढ़ना होता है 1975-25 जून वो ऐसी काली रात थी जो कोई भी लोगतंतर प्रेमी भुला नहीं सकता है कोई भारतवासी भुला नहीं सकता है एक प्रकार से देश को जेल खाने में बदल दिया गया था विरोधी स्वर को दबोज दिया गया था जैप्रकास नारायन सहीत देश के गणमान नेताओं को जेलों में बंद कर दिया था न्याय व्यवस्था भी अपातकाल के उन भयावह रूप की छाया से बचनी पाई थी अकवारों को तो पूरी तरह बेकार कर दिया गया था आज के पत्रकारिता जगत के विद्यार थी लोगतंतर में काम करने वाले लोग उन काले कालखन को बार बार समरन करते हुए लोक तंत्र के प्रती जागरुकता बढ़ाने के निरंतर प्रयास करते रहे हैं और करते भी रहने चाहिए उस समय अटल विहारी वाजपाई जी भी जेल में थे जब आपातकाल को एक वर्ष हो गया तो अटल जी ने एक कविता लिखी थी और रोना ने उस समय की मनस्तिती का वर्णन अपनी कविता में किया है जुलसाता जेठ मास सरद चांद नी उदास जुलसाता जेठ मास सरद चांद नी उदास सिस्की भरते सावन का अंतर गट रीत गया एक बरस बीत गया सिख्चों में सिम्टा जग किन्तू विकल प्राण विहग धरती से अंबर तक गूज मुक्ती गीत गया एक बरस बीत गया एक बरस बीत गया पथ निहारते नयन गिंते दिन पल छिन लौड कभी आयेगा लौड कभी आयेगा मन का जो मीत गया एक बरस बीत गया लोकतंत्र का प्रेमियों ने बड़ी लड़ाई लड़ी और भारत जैसा देश इतना बड़ा विशाल देश जब मौका मिला तो भारत के जन जन के रग रग में लोकतंत्र कैसा व्याप्त है चुनाओ के माध्यम से उस ताकत का प्रदर्शन कर दिया जन जन के रग रग में फैला हुआ ये लोकतंत्र का भाव ये हमारी अमर विरासत है उस विरासत को हमें और शसक्त करना है मेरे प्यारे देश स्वासियों हर हिंदुस्तानी आज विश्व में सरूंचा करकर के गवरों महसूस कर रहा है 21 जून 2017 पुरा विश्व योग मय हो गया पानी से परवर्थ तक लोगों ने सबरे सबरे सूरज की किरणों का स्वागत योग के माध्यम से किया कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको इस बात का गर्व नहीं होगा ऐसा नहीं है कि योग पहले होते नहीं थे लेकिन आज योग जब एक धागे में बन गए है योग विश्व को जोड़ने का कारण बन गए है दुनिया के करीब करीब सभी देशों ने योग के इस अवसर को अपना अवसर बना दिया चीन में दे ग्रेट वाल अफ चाइना उस पर लोगों ने योग का अभ्यास किया तो पेरू में वर्ल्ड हरिटेज साइट माचू पीचू पर समुद्र तल से 2400 मीटर उपर लोगों ने योग किया फ्रांस में एफिल टावर की साय में लोगों ने योग किया यूएई में अभीधावी में चार हजार सेधिक लोगों ने सामुई की योग किया अफगानिस्तान में हेरात में इंडिया अफगान फ्रेंड्शिप डेम सलमाबान पर योग करके भारत की दोस्ती को एक नया आयाम दिया सिंगापूर जैसे छोटे से स्थान पर सत्तर स्थावों पर कारकम हुए और सप्ता भरका उन्होंने एक अभ्यान चलाया है यूएन ने अंतराश्टी योग दिवस के दस स्टाम्प्स निकाले उन दस स्टाम्प्स को रिलीज किया यूएन हेड़क्वाटर में योगा शेसन विद्योगा मास्टर्स का आयोजन किया गया यूएन के स्टाप दुनिया के डिप्लोमेट्स हर कोईस में सरीक हुआ इस बार फिर एक बार योग ने विश्व रेकर्ड का भी काम किया गुजरात मेहमदाबाद में करीब करीब 55,000 लोगों ने एक साथ योग करके एक नया विश्व रेकर्ड बना दिया मुझे भी लखनों में योग के कारके में शरीक होने का अवसर मिला लेकिन पहली बार मुझे बारीस में योग करने का सदभाग्य प्राप्त हुआ हमारे सैनिकों ने जहां माइनस 20, 25, 44 डिग्री टेंपरेचर होता है उस सियाचीन में भी योग किया हमारे आम फोरसीज हो ITBP हो सेईफेख हो हर कोई अपनी ड्यूटी के साथ-साद योगा को अिस योगा दिवस पर कि मैंने कहा था कि तीशरा अन्तराष्टी योग दिवस द। मैंने कहा था कि परिवार के तीन पिडिया एक साथ योगा करते हों इसके फोटो शेर किए कुछ टीवी चैनल ने भी इस बात को आगे बढ़ाया था मुझे काफी फोटो मिले उसमें से कुछ सिलेक्टेड फोटोग्राफ्स नरदर मोदी अप पर कंपाइल करके रखे गए है जिस पकार से पुरे विश्व में योग की चर्चा हो रही है उसमें एक बात अच्छी को लग रहा है कि फिटनेस का महत्व ही है लेकिन वैलनेस के लिए योग उत्तम मार्ग है रिस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर सब मैं डॉक्टर अनिल सोनारा एमदाबाद कुजराच से बोल रहा हूं सर मेरा एक सवाल है कि रिसेंटली केरला में हमने आपको सुना था कि डिफ्रेंट डिफ्रेंट प्लेसेज पर जो बुके एज गिप्ट हम देते हैं उसकी जगा काइंड अप गुड़ बुक्स हमको देनी चाहिए एजए मोमेंटो इस चीज का आपने शुरूवात कुजरात में अपने कार्यकाल में भी करवाया था सर लेकिन अभी इन रिसें पी तौर पे इस चीज का इंप्लेमेंटेशन हो सके सर पिछले दिनों मुझे एक बहुत ही मेरे प्रिय कारकम में जाने का आउसर मिला केरल में अच्छा कारकम चलता है कुछ वर्सों से पी एन पनीकर फांडेशन के द्वारा चलता है और लोगों को किताबें पढ़ने की आदत बने लोग किताब पढ़ने की और जागरुक हो इसलिए रिडिंग डे रिडिंग मांत सेलिब्रेशन किया जाता है तो मुझे उसके सुभारम में जाने का मौका मिला और वहां मुझे यह भी बताया गया कि हम बूके नहीं बूक देते हैं मुझे अच्छा लगा और म जब मैं गुजरात में था तो मैंने सरकार में एक परंपरा बनाई थी कि हम भूक नहीं देंगे देंगे या तो हाथ रुमार हेंटकर चीफ उसी से स्वागत करें और खादि का हैं करचीफ तकि खादी को हम बढ़ावा मिले जब तक मैं गुजरात में था हम सब के आदत बन गई थी लेकिन आने के बात मेरी वादत छुट गई थी केरल गया तो फिर से एक बार वह जागरुक हो गई और मैंने तो अभी सरकार में फिर से नीचे सूचना देना भी शुरू कर दिया है हम भी दिरे दिरे एक स्वभाव बना सकते हैं और बूके का आउस बहुत कम होते हैं एक बार हाथ में लिया फिर छोड़ देते हैं लेकिन अगर बूक देते हैं तो एक प्रकार से घर का बन जता है खादी का रुमाल देकर के भी स्वागत करते हैं तो कितने गरीब लोगों को बदद मिलती है खर्चा भी कम हो जाता है और साही रुप से उसका उपयोग भी होता है और जब मैं यह बात कह रहा हूं तो ऐसी चीजों का कितना एतिहासिक मुल्य होता है मैं गत्व सहच वातावरन था बड़े प्यार से उन्होंने भोजन भी कराया लेकिन बाद में उन्होंने मुझे एक बड़े ही आदर के साथ भावात्मक्सवर में एक छोटा सा खादी का और धागे से बुना हुआ एक हैंटकर्चिप दिखाया और उनकी आँखों में चमक थे उन्हो कितने साल हो गए लेकिन क्वीन इलिजाबेट ने महत्मा गांधी के द्वारा दिया हुआ है हैंटकर्चिप समाल के रखा हुआ है और मैं गया तो उन्होंने इस बात का बड़ा आनन था वो मुझे वो दिखा रही थी और जब मैं देख रहा तो उनका अग्रह राग नहीं मैं उसको चूप करके देखूं मात्मा गांधी की एक छोटी सी भैं उनके जीवन का हिस्सा बन गया उनके इतिहास का हिस्सा बन गया मुझे विश्वास है कि यह आदत रातों रात नहीं बदलती है और जब कभी ऐसी बात करते हैं तो आलोचना भी इसकार करना होता है लेक पर भी आलोचना भी होगी लेकिन बात करते रहेंगे तो देरे-देर सुधार भी होगा मेरे प्यारे देश्वासियों प्रधानमंत्री के नाते अनेग प्रकार के काम रहते हैं फाईलों में डूबे रहते हैं लेकिन मैंने मेरे लिए एक आदत विक्सित की है कि मुझे जो चिठी आती हैं अलग अलग प्रकार के लोग चिठा लिखते हैं इन दिनों एक ऐसी चिठी मुझे पढ़ने का अफसर मिला मुझे लगता है कि मुझे जुरूर आपको बताना चाहिए दूर सुदूर दक्षिण में तमिलनाडू में मदूराइक की एक हाउस वाइफ अरू इकनोमिकल अक्टिविटि करने के दिशा में सोचा परीवार को थोड़ी आर्थिक मदर हो जाए तो मैंने मुद्राय योजना से बैंक से पैसे ली हैं और बाजार के सामान लाकर सप्लाइव करने की दिशा में कुछ काम शुरू किया इतने में मेरे ध्यान में आया कि भारत सरकार ने government e-marketplace नाम की कोई व्यवस्ता खड़ी की है तो मैंने ढूंडा ये क्या है कुछ लोगों से पूछा तो मैंने खुद को भी उसमें रेजिस्टर करवा दिया मैं देश्वासियों को बताना चाहता हूं आपको भी मोका मिले तो आप इंटरनेट पर e-gem e-g-e-m उसकी विजिट कीजिए एक बड़ी नए प्रकार की व्यवस्ता है जो भी सरकार में कोई चीज सप्लाय करना चाहता है छोटी छोटी चीज भेजना चाहता है वो उसमें अपना नाम रेजिस्टर करवा सकता है वो क्या quality का माल है उसके पास वो उसमें लिख करके रख सकता है कितने में वो बेचे गा वो लिख सकता है और सरकार के Department को compulsory है कि उन्होंने उस पर विजीट करना होगा देखना होगा कि सप्लाइ करने वाले Quality की कॉम्प्रमाइं न करते हुए सस्ते में कौन पहुंचाता है और उसको ओर करना होता है और इसके कार्ण बिचोलिय खतम हो गए सारी ट्रांसपरंसी आ गई इंटरफेस नहीं होता है टेक्लोलोजी के माध्यम सही सब होता है तो इजेम के अंदर जो लोग रजिस्ट्री करवाते हैं सरकार के सभी डिपार्टमेंट उसको देखते रहते हैं बीच में बिचोलिय नहीं होने के कार्ण चीज़े बहुत सस्ती मिलती है अब यह अरूल कि एक तो मुझे मुझे मुद्रा से पैसे मिल गए मेरा कारोबार शुरू हो गया इजेम के अंदर मैंने मैं क्या दे सकती हूं वो सारी सूची रख दी और मुझे प्रधानमंत्री कारले से ओर्डर मिला पीमो से मेरे ली भी नई खबर थी पीमो ने क्या मंगवाया होगा तो उसने लिखा है कि पीमो ने मेरे से दो थर्मोस खरीदे और सोला सो रूपिया के मुझे पेमेंट में बिल गया यह है एंपावर्मेंट यह हैं एंटर्परिनर्शिप को बढ़ावा देने का अउस्सर शायद आरून मोजी जी ने मुझे चिठी न लिखी होती तो मेरा आविशाद इतना ध्यान ने गया होता कि इस जेम की व्यवस्ता से दूर सुदूर एक ग्रहिणी छोटा सा काम कर रही है उसका माल प्रधारमत्री कारले तक खरिदा जा सकता है यही देश की ताकत है इसमें ट्रांसफरंसी भी है इसमें एंटर्परिनर्शिप भी है गवर से ज्यादा ज्यादा जुड़े मैं मानता हूं मिनिममम गवर्मेंट एंड मैक्सिममम गवर्ननस का एक बहतरीन उधारण है और इसका लक्षक है मिनिममम प्राइस और मैक्सिमम इज़ एफिशनसी अंट्रास्फरंसी मेरे प्यारे देश्वासियों एक तरफ हम योग को लेकर के गर्व करते हैं तो दूसरी तरफ हम स्पेस साइंस में हमारी जो सिद्धियां उसके लिए भी गर्व कर सकते हैं और यही तो भारत की विश्यस्ता है कि अगर हमारे पैर योग से जुड़े हुए हैं जमीन पे है तो हमारे सपने दूर दूर आसमान के उसक्षिति जो को पार करना के लिए भी हैं पिछले दिनों खेल में भी और विज्ञान में भी भारत ने बहुत कुछ करके दिखाया है आज भारत के वल धरती पर ही नहीं अंतरिक्ष में भी अपना पर्चम लहरा रहा है अभी दो द और इन सेटलाइट में भारत के अलावा फ्रांस जर्मनी इतली जपान ब्रिटेन अमेरिका असकर करीब करीब 14 देश इसमें सामिल है और भारत के इस नैनो सेटलाइट अभ्यान से खेती के ख्षित्र में किसानी के काम में प्रकृतिक आपदा के सबंद में कापी कुछ हमे में मदद मिलेगी कुछ दिन पहलो इस बात का हम सब को बराबर याद होगा इसरों ने जी साइट 19 का सफल लॉंच किया था और अब तक भारत ने जो सेटलाइट लॉंच किये हैं उसमें यह सबसे जादा वजंदार हैवी सेटलाइट है और हमारे देश के अख़वारों न हमारे वज्यानिकों किया है 19 जून को मार्स मिशन के 1000 दिन पूरे हुई है आप सब को पता होगा कि जब मार्स मिशन के लिए हम लोग सफलता पूरवक और्विट में जगा बनाई थी ति पूरे मिशन एक 6 महने की अवदी के लिए था उसकी लाइब 6 महने की थी लेकिन मु निती बाद भी कि यह हमारा मंगला एन मिशन काम कर रहा है तस्वीर्य भेज रहा है जानकानिया दे रहा है साइंटिफिक डाटा आ रहे हैं तो समय अवदी से भी जादा अपने आयूर से भी जादा काम कर रहा है एक अजार दिन पूरा होना हमारी वैज्यानिक यात्रा के अंदर हमारी अंत्रिक यात्रा के अंदर एक महत्वपुन पड़ाव है इन दिनों स्पॉर्ट्स में भी हम देख रहें कि हमारी युवाओं का रुजान बढ़ता चला जा रहा है अब यह नजर आने लगा है कि पठाई के साथ साथ खेल कुद में भी हमारी युआ पीडी को अपना भविश्ट दिखने लगा है और हमारे खिलाडियों के कारण उनके पुर्शार्थ के कारण उनकी सिद्धी के कारण देश का भी नाम रो सब्सक्राइब के लिए उनको और उनके कोज को रुदय से बढ़ाई देता हूं मुझे कुछ दिन पहले अथलेट पीटी उसा जी के उसा स्कूल आफ अथलेट्स के सिंथेटिक ट्रेक के उस गारण समारों में जुड़ने का अवसर मिला था हम खेल को जितना बढ़ावा देंगे स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स में स्पिरिट भी लेके आता है खेल व्यक्तित्व के विकास के लिए भी बहुत बड़ी एहम भूमिक आदा करता है ओवरॉल पर्सनालिटी डेवलोप्मेंट में खेल का माहत में बहुत हैं देश में प्रतिभाओं की कमी नहीं है अगर अगर हमारे परिवार में भी बच्चों को खेल की रूची है तो उनको अफसर देना चाहिए उनको मैदान में से उठा करके कमर में बंद करके किताबों के लिए मजबूर नहीं करना चाहिए वो पढ़ा ही भी करें उसमें भी आगे बढ़ सकता है तो बढ़ें लेकिन अग किसे ने उसको बल देना चाहिए प्रोसाहित करना चाहिए अगले ओल्यम्पिक के लिए हर किसे ने सपने संजोने चाहिए फिर एक बार मेरे प्यारे देश्वासियों वर्षा रुतू लगातार उत्सवों का माहोल एक प्रकार से ये कालखंड की अनुभूती नहीं होती है मैं फिर एक बार आप सबको शुब कामनाई देते हुए अगले मन की बात के समय फिर कुछ बाते करूंगा नमस्कार नमस्कार हमारे इस विशेष प्रसारण में आप सभी का स्वागत है मैं हुरमात्यागी आप देख रहे थे प्रधान मंत्री की बन की बात का 33 संसकरण जिसमें प्रधान मंत्री ने भारत की विविदता को इसकी विशेशता तो बताया है इसकी ताकत भी बताया है और इस ताकत को बनाये रखने में लोकतंतर का महत्व और उस पर आधात करने वाली घटनाओं का स्मरण करने का भी आहवान किया है